नमस्ते मेरा नाम डॉक्टर निशान्त यागनिक है मैं सीनर कंसल्टेंट नियुरो सवर्जन हूँ मनिपल हॉस्पिटल गुरगाओं में आज वर्ल्ड स्ट्रोक डे के अफसर में हम कोशिश कर रहे हैं कि लोगों के बीच में ये जागरुपता में हेल्प करना कि जिसमें लोगों को पता चले कि स्ट्रोक एक ट्रीटिबल बिमारी है एक्शली क्या है कि बहुत लोगों को अभी भी लगता है कि स्ट्रोक का कोई ट्रीटमेंट नहीं है लोगों को ये समझ भी नहीं आता कि ब्रेन स्ट्रोक है क्या तो इस छोटे से टॉक में मैं आपको दो बातें सुनके आप समझ जाओगे कि स्ट्रोक से सिर्फ लड़ना जरूरी नहीं है उसके उपर विक्टरी भी पाई जा सकती है पहली चीज श्ट्रोक क्या है सब ने हार्ट अटैक के बारे में सुना है ब्रेन स्ट्रोक ब्रेन का हार्ट अटैक है बेसिकली दो टाइप के इसके बारे में मैंने ब्रेंस ट्रोक के अफसर पे एक आर्टिकल भी लिखा है लेकिन आपको मैं बताना चाहता हूँ बहुत सिंपल शब्दों में Be Fast Be मतलब कि पेशिंट को बोलने की शक्ती पेशिंट की कम हो जाती है पेशिंट आपको बहुत बार आपके सामने बैठा होगा बहुत बार आपका बॉस बैठा होगा या आपका फ्रेंड बैठा होगा जो अचानक से बोलना बंद करतेगा या उसकी स्पीच स्लर्ड हो जाएगी या उसको बार-बार सीमी बात बोलता रहेगा और आपको समझ आ जाएगा कुछ न कुछ गलत हो रहा है E for Eye Science Eye Science मतलब अचानक से बोलेंगे कि मुझे धुनलापन दिख रहा है देखने में मुश्किल हो रही है Fast मतलब Face F for Face कि मूट में हलका से टेड़ापन चालू होगा और ये टेड़ापन ही सबसे पहली साइन होती है बहुत बार A से आपके Heart Pair कि मतलब आपका बहुत बार Weakness चालू हो जाती है बट Weakness चालू होने से पहले ही आपको Brain Stroke पहचानना है और ये आप पहचान पाते हो because patient बहुत बार एक साइड में हो जाता है आपको अचानक से बोलेंगे कि मैं सीधा नहीं हो पा रहा हूँ इसका मतलब एक स्ट्रोक हो रहा है and S और T हमें है T इसलिए है क्योंकि Time और इस चीज़ के लिए हम Third Point पे आते हैं कि सबसे Important चीज़ क्या है Brain Stroke में वो है Time Brain में Time is equal to Brain ये आप दिमाग में याद रख लीजेगा Brain Stroke को पहचानना और Time पे लोग को लेके आना Hospital First Aid का पार्ट हो चुका है इतना Important चीज़ है इसको स्कूलों में पढ़ाया जारा है आजकर Time जैसे जैसे निकला जाता है Brain उतना उतना Stroke की जकणून में आ जाता है और याद रखिएगा कि एक बार बहुत बार Brain में जो चीज़ चली जाती है बहुत समय आता है लगता है उसको वापस आने में तो अगर हम उस चीज़ को बचा सकें पहले ही तो विश्वास रखिएगा ऐसे Patients जो बोल नहीं पाते हैं मूँ टेड़े के साथ आते हैं और हाथ पर की कमजोरी के साथ हमारे पास आते हैं विदिन अबॉड हाफ नार वनार वो आप बिलकुल नॉर्मल होके अपने फ्रेंड्स और फैमिली से मिलते हैं और एक ऐसी चीज़ से बच जाते हैं इसमें से पूरी लाइफ उनकी चेंज होने वाली है और साथ वालों की और भी ज़दा चेंज होने वाली है तीसरी चीज़ जो स्ट्रोक में है वो टाइम है आपको इमीजिएटली ऐसे सेंटर पे आना है जहां पर नियूरो की फैसिलिटीज है रैपिड रिस्पॉंस है उस नियूरो की फैसिलिटीज का ट्रीटमेंट जल्दी चालू हो सके और ये प्रिपेर्ड और अच्छी फैसिलिटीज में होता है और आखरी चीज़ हमारे पास ट्रीटमेंट क्या है ब्रें स्ट्रोक के बहुत लोगों को लगता है कि ब्रें स्ट्रोक हो गया लखवा हो गया तो अब तो क्या ही होना है पेशिंट का ऐसा बिलकुल नहीं है ब्रें स्ट्रोक होने के बाद भी थेरपीज हैं और उसके दौरान भी थेरपीज हैं दोरान वाली थेरपीज हैं उसमें दवाई से भी आता है इलाज उसमें खून की नलियों के अंदर तार डालके भी ब्रेन स्ट्रोक का क्लॉट तोड़ा जा सकता है जिस तरीके से स्टेंड जाला जाता है तीसरी चीज इसके लिए ऑपरेशन भी होते हैं जो खून की नस फट बीस साल पहले नहीं थी वो अभी routinely यूज हो रही है successfully यूज हो रही है और patients जो बीस साल पहले अस्पताल आते नहीं थे या आके भी बचते नहीं थे आजकल चलते फिरते घर जा रहे हैं तो on the equation of brain stroke, a world stroke day I want to tell you कि आप सतर्क रही है brain stroke को पहचानने की बारे में आप पढ़ आपके father की, mother की, friend की, boss की, colleague की, wife की जान बचा सकता है और यही है फरक between a good center and an average center और हमारे अच्छे center में आपको बहुत अच्छा इसका response मिलेगा so on the occasion of world stroke day I would like to say thank you and be fast